आप जानते हैं कि भार्तिय सड़कों पर हर एक घंटे में सत्रह लोगों की लख्थी होती है और विशेश कर इस समय जब बारिस हो रही है तो और भी जादा लोगों की हर घंटे मृत्यू होती है सूरज प्रकास वैद इस रिप्पी को मैन अब दी आर या फिर उसको हम सुनहरे पल का आदमी के नाम से जानते हैं सूरज प्रकास वैद जब मात्रत 24 बर्स का था उसके सामने एक तेज रखतार से जाती हुई कार में दो व्यक्ति जो सड़क पर सो रहते हैं उचलते हुए तेजी से वो कार आगे चली गए काफी लोग आये भीड जमा हो गए उनको देखते रहे और ये दोनों जन खून में सने हुए तड़क रहते लेकिन किसी ने उनकी मदद नहीं की सूरज प्रकास वैद जब वहाँ पर पहुचा तो उन्होंने लोगों को दूर किया दोनों को उठा कर अपने स्वयं के रिक्सा में रखा और उन्हें अस्पताल लेकर के गया अस्पताल ले जाकर डॉक्टर से कहा कि आप इनकी मरम्मत कीजिए जो भी खर्चा होगा मैं देने के लिए तयार हूँ कुछ पैसे उसने डॉक्टर को दिये और अपने काम से जो जारा था वो आगे गया शाम को आने के बाद में डॉक्टर से फिर उसने कहा कि आपका जो बिल है वो मुझे दिजिए और जो भी उनको आपको दिखभाल किया है खर्चा किया है वो मैं आपको देने के लिए तया प्रिया भाई और भेनों प्रकाश वैद ने इन दोनों आधियों की सेवा करके उनको अस्पताल ले जाकरके उन दोनों की जान को बचाया है उस समय से आज तक सूरत प्रकाश वैद 71 वर्सका हो गया है और हजारों व्यक्तियों की जान को उसने बचाया है जब भी वो सुनता है कि किसी की दुर्गटना हुई है, किसी का एक्सिलेंट हुआ है, वो वहाँ पर तुरंत जाता है और उन विक्तियों को अस्पताल लेकर के जाता है भाई और बहनों, आज की सुसमाचार में हमने सुना कि शास्त्री येशु के पास में आकर के पुष्ता है, मेरा पडोसी कौन है प्रभी येशु उस शास्त्री को भले समारी का द्रश्टान सुनाता है और हमें अपने पडोसी को मदद करने के लिए अमंत्रित करता है अगर देखा जाए तो हमारे चारों और पड़ोसी लोग है जब हम देखते हैं कि चारों और जो व्यक्ति है वो जरूरत मन्द है किसी को अर्थिक मदद चाहिए, किसी को मानसिक कोई प्रेम का भूका है तो कोई दया का भूका है कोई प्यासा है, कोई अनात है, कोई खरीब है केहने का मतलब यह है कि हमारे चारों और ऐसे लोग है जिनको हमारी मदद की ज़वरत है जिनको हमारी सेवा की ज़वरत है और यही बात को लिये अभी सुप्रिस्त ने हमें आज भले समारी का द्रश्चान सुना है ताकि हम एक दुसरे की सेवा करे एक दुसरे की मदद करे ऐसा कहते हैं कि मानों सेवा की उत्तम सेवा है क्योंकि जब हम मानों की सेवा करते हैं तो स्वयम ईश्वर की सेवा करते हैं सुसमाचार में हमने सुना कि लूटेरों ने चोरों ने उस व्यक्ति को लूट लिया और उसको घायल करके वही पर अदमरा छोड़ कर भाग गये और उसी रास्ते से याजक आता है जो देखता है कि व्यक्ति घायल है परेशान है तड़फरा है लेकिन उसकी मदद नहीं करता है देखतर के वहाँ से चला जाता है उसी प्रकार लेवी वहाँ पर आता है लेवी भी देखता है कि कोई व्यक्ति साइड में पड़ा है परेशान है मदद के लिए तड़फरा है लेकिन उसे भी उस पर धया नहीं आती है और एक समारी आता है जो गरीब है जो अनात है और वो पेल्पायल को देखता है और उसका रुदय दया से पिगल जाता है उसके दिल में दया आती है वा उसके धाओं पर पट्टि बEC सवारी पर उसको बैठा करके अस्पताल लेकि जाता है उसकी सेवा करता है उसका इलाज करता है और डॉक्टर को पैसे देते हुए कहता है कि मैं अपने काम से जा रहा हूँ इसकी देख भाल करो वापस आने पर जितना भी आपका खर्चा है वो मैं चुपाऊंगा लेकिन आप इसकी देख भाल करना प्रस्ट में मेरे प्यारे भाईयों तथा बैदों प्रस्ट में हमारे सामने आता है भला समारी कौन है या फिर समारी कौन है जो हमारी मदद करता है जो हमारी साहता करता है और विशेश करके जब हम परेशान हो कोई आ करके हमें सांत बना देता है वो है हमारा भला समारी भला समारी स्वयम प्रभी सुक्रिस्त है क्योंकि दुनिया के इस उतार चड़ाओं में जब हम परेशान हैं परिवार की समस्याओं में जब हम घिरे में हैं समाच के रिती रिवाजों में जब हम कितर बितर हो जाते हैं और ऐसी घायर विवस्ता में स्वयम प्रभी सुक्रिस्ट कहता है कि मैं कभी तुमारा साथ नहीं छोड़ूँगा याने कि प्रभी सुक्रिस्ट हमारा सच्चा समारी है वो हमारी मदद करता है वो कभी हमको अकेला नहीं छोड़ेगा, वो कभी हमें अकेला जीवन बिताने नहीं देगा याजग, लेवी वे लोग हैं जो हमारे जीवन में सिर्फ वावा करते हैं अच्छे समय पर आते हैं, लेकिन दुख देख करके वो जीवन से बाहर चले जाते हैं कभी-कभी हमारे परिवार के लोग भी अच्छे समय पर मदद करते हैं लेकिन जब समय आता है मदद करने का सहता करने का तो वो हमसे कत्रा करके दूर चले जाते हैं भाई और बहनों येसु ही वो भला समारी है जो हमें कभी अकेला नहीं छोड़ेगा पैगंबर के ग्रंथ में हमने सुना है कि अगर तुम्हारी मा भी तुम्हें त्याग दे तो भी मैं तुम्हें कभी त्याग हूँगा नहीं मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़़ेगा भाईजी और बेनों, अगर ईश्वर हमारे साथ में हैं, वो हमारी मदद करता है, तो शायद आपको और मुझे भी यही मदद एक उसरे को करना चाहिए। जो स्वयम प्रविशु कृस्त के हैं, उसके सच्चे अनुयाही बन जाएंगे। God bless you.